मध्य प्रदेश के दतिया में जिले के गोराघाट थाना क्षेत्र में दो अलग अलग घटनाओं में गोलीबारी होने से दो लोग घायल हुए हैं। घायलों को इलाज जिला चिकित्सालय में पुलिस की देखरेख में कराया जा रहा है। पहली घटना सीतापुर गांव में हुई है, जहां धर्मेंद्र बंशकार से पैसों के लेन देन को लेकर विवाद में उसे राधे एवं श्याम केवट ने गोली मार दी। गोली धर्मेंद्र को सीने के बाईं तरफ लगी है। वहीं दूसरी घटना गड़ी गांव में सामने आई है, जहां उदय भान सिंह रावत को उस समय अज्ञात लोगों ने गोली मार दी जब वह अपने खेत से मवेशियों को भगा रहा था। उनके हाथ में गोली लगी है। पुलिस ने दोनों ही मामलों की विवेचना शुरू कर दी है। इस मामले में एसपी प्रदीप शर्मा ने बताया कि दोनों मामलों में हत्या की कोशिश का मुकदमा दर्ज किया गया है। घटना की असल वजह को तलाशा जा रहा है। सीतापुर की घटना में आरोपी राधे केवट और श्याम केवट के घर पर पुलिस भी भेजी गई है, जबकि गड़ी गांव में उदयभान रावत को गोली मारने वालों के बारे में उससे पूछताछ की जा रही है।
धर्मेंद्र वंशकार है, सीतापुर के रहने वाले। इनका कहना है राधे केवट और श्याम केवट, इनसे इनका पुराना पैसे के लेन देन को लेकर विवाद था। इसी विवाद से लेकर दोनों भाइयों ने उनके ऊपर फायर किया है, जिसमें 307 का मामला दर्ज किया गया। दूसरा, ग्राम गढ़ी में उदय भान सिंह रावत हैं, ये करीब 35 साल के हैं। इनको भी एक गनशॉट इंजरी है। इसके संबंध में अभी मेडिकल से हम लोग क्वेरी करा रहे हैं और इनके द्वारा अज्ञात लोगों द्वारा मारना ये बताया गया है, परंतु अभी इसमें कुछ चीज़ें संदिग्ध हैं और संदेह के घेरे में है, तो उनके संबंध में पूरी क्वेरी कराने के बाद नियमानुसार जो वैधानिक कार्रवाई होगी वो की जाएगी।
सर, सीतापुर में जो घटना।